चलें जी, इस लेक्चर में ना छोटा सा एक प्रोग्राम बनाते हैं। ज़ाहिर बात है हम एआई पे काम कर रहे हैं तो प्रोग्राम कैसे चलते हैं और किस तरीके से चलते हैं वो आपको दिखाते हैं। हम एक छोटा सा प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें हम पता लगाएंगे पर्सन ए पर्सन बी से बड़ा है या पर्सन ए पर्सन बी से छोटा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो वॉलंटियर्स को लेंगे और उनकी एज और उनका नेम जो है वो यहाँ पे लिखेंगे और बाकायदा उनसे उनकी एज पूछी जाएगी और फिर उनका नेम पूछा जाएगा, फिर उसको हम प्रिंट करेंगे। Let's start. बड़ा बेसिक सा प्रोग्राम है और इस पे काम करते हैं। अच्छा, मैंने अभी पूछा नहीं है तो अवाम पहले ही दसना स्टार्ट हो गए। दैट्स अ गुड पैशन, लेकिन थोड़ा इंतजार कर लो, रुको जरा, सब्र करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का। तो हम यहाँ पे बनाते हैं एज, बल्कि इसको मैं बोलता हूँ इनपुट प्रोग्राम, ठीक है, डॉट पी वाई। ये मैंने एक इनपुट प्रोग्राम बनाया। अब आपको पहले दो रूल्स मैं समझा देता हूँ, इनपुट किस तरीके से हम मांगते हैं और आउटपुट कैसे मांगी जाती है। अक्सर औकात आपको डिफरेंट वेबसाइट्स पे जाने के बाद वो पूछते हैं कि नेम क्या है, आपका नाम क्या है, फिर वो पूछते हैं आपकी एज क्या है या डेट ऑफ बर्थ वगैरह पूछते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे पूछता हूं नेम इज इक्वल टू, इसको एक वेरिएबल के थ्रू हम पूछते हैं। यहां पे मैं पूछता हूं इनपुट और यहां पे हम उस इनपुट को ले लेंगे। जो भी हमारे पास इनपुट आएगी वो यहां पे नेम के अंदर स्टोर हो जाएगी, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैं यहां पे लिखता हूं नेम और इसके आगे इनपुट लिख दिया। इनपुट का क्या मुराद है, यूजर से इनपुट लेनी है। प्रिंट लिखते हैं और प्रिंट करने के बाद हम नेम को प्रिंट कर देते हैं। सिंपल सी बात है, क्या ख्याल है, ठीक है। यहाँ पे नेम और फिर प्रिंट को हम यहाँ पे लिख देते हैं। मैं इसको रन करता हूं। रन करने के बाद प्रोग्राम यहाँ पे रुका हुआ है, अगर आप गौर करें, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूं अमार, एंटर, अमार प्रिंट हो गया, ठीक है। इसको बोलते हैं इनपुट या user input. इस तरीके से हम user input लेते हैं जब भी कहीं पे प्रोग्राम बनाना होता है, और यहाँ पे हम इसको प्रिंट करने को बोलते हैं आउटपुट करना, जो टर्मिनल के ऊपर आ जाता है। ये दो कॉन्सेप्ट आपने याद रखने हैं, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा तड़का लगाते हैं। नेम मैंने पूछा और नेम प्रिंट कर दिया, मजा नहीं आया। मैं क्या करता हूं, इसकी बजाय सिंपल आउटपुट की बजाय इसको मैं कर देता हूं कमेंट आउट। यहां पे लिखता हूं प्रिंट, यहां पे लिखता हूं हाय या हेलो, ठीक है, स्पेस, और यहां पे कोमा लगा के मैं नेम लिख देता हूं। अब देखिएगा क्या होता है। मैं इसको रन करता हूं, ये मेरे पास आ गया जी जनाब, यहां पे खाली स्पेस, चेक करें। मैं यहां पे लिखता हूं अम्मार, जस्ट अ मिनट, मैंने कहां पे लिख दिया, अम्मार, चेक करें, हेलो अम्मार, समझ आई? हमने क्या किया, यूजर से उसका नेम पूछा। इससे भी पहले इसको और अच्छा खूबसूरत बनाने के लिए what else we can do, we can write here for example, इसी के अंदर एंटर योर नेम और उसके बाद कॉलन लगा देते हैं। Let's run this now. अब देखें वो यहाँ पे खुद पूछ रहा है इंटर योर नेम। हम स्टेप बाय स्टेप आगे जा रहे हैं। यहाँ पे आप यूजर का नेम लिखेंगे, मैं यहाँ पे अगेन अमार लिखता हूँ, वो फौरन कहता है हेलो अमार। ठीक है, समझ आ रही बात की? अब अगर मैंने इसके बाद में भी कुछ लिखना हो, हेलो नेम के बाद मैं लिखता हूं और सुनाओ, जो आपको पता है अक्सर औकात हम लोग फोन पे इसी के बाद हर, हर चीज के बाद कहते हैं और सुनाओ और सुनाओ। So now we are going to see, इधर नहीं लिखना, हमने टर्मिनल के अंदर लिखना है। यहाँ पे वो पूछ रहे हैं एंटर योर नेम, मैं लिखता हूँ अम्मार, हेलो अम्मार, और सुनाओ कैसा। ठीक है, अब एक चीज की जो कमी है वो ये है कि हेलो अम्मार के बाद कॉमा आना चाहिए, तो वो कॉमा आप यहाँ पे भी लगा सकते हैं। लुक, इंटर योर नेम, मैं यहाँ पे अम्मार लिखता हूँ, हेलो अम्मार और सुनाओ। ठीक है, so this is how you can develop a kind of program. ठीक है, सिंपल सा, बहुत सिंपल सा, हमने नेम पूछा और वहां पे ऐड कर दिया नेम को। सही है, ये इनपुट आउटपुट प्रोग्राम हमारा बन गया सिंपल सा। अब इसमें थोड़ा सा तड़का लगाना है हमने। ठीक है, मैं इस सभी को कमेंट आउट करता हूं, जो हमारा पहला प्रोग्राम बनाया हमने, यहाँ पे एक नया बनाते हैं। पहले तो हम लेआउट करते हैं कि हमने क्या-क्या करना है। एक अच्छा प्रोग्रामर सबसे पहले कॉपी पेंसिल लेके उसके ऊपर लिखता है कि मैंने क्या करवाना है। And literally we are going to write that. Just a minute. हमने क्या करना है जनाब, हमने एक प्रोग्राम बनाना है, पर्सन ए लेना है हमने, ये ज्यादा ही मोटा मार्कर आ गया, जस्ट अ मिनट, यस, यहाँ पे हमने लेना है पर्सन ए, उससे पूछना उसका नेम। ठीक है, फिर पर्सन बी लेना है और उसका नेम पूछना है। ठीक है, नेम पूछने के बाद पर्सन ए की एज पूछनी है, जिसको एज वन बोलेंगे, पर्सन बी की एज पूछेंगे, इसको बोलेंगे एज टू। ठीक है, तो एज यहां पे आ गई फॉर एग्जांपल तेईस चौबीस, मैंने अभी एग्जांपल लिखी है। फिर हमने क्या करना है, इन दोनों पे इफ एल्स कंडीशन लगा के पता लगाना है कौन बड़ा है कौन छोटा।
उम्र में, ठीक है। मेरी राइटिंग इस वजह से ऐसी आ रही है because I am using writing pad, लेकिन मैं साथ साथ बोल भी रहा हूँ, होपफुली आपको समझ आ जाएगी होगी। ये सिंपल सा एक प्रोग्राम छोटा सा हम बनाने लगे। ऑब्वियसली ये प्रॉपर एक, अ, सॉफ्टवेयर नहीं होगा, but we can actually see कि ये कैसे बनना है। आपको समझ आ गई बात की? चलें जरा हो जाएं शुरू आप लोग, जरा कोड अपना कंप्लीट लिखें अपने पास और मुझे उसे मुझे सेंड करें। आपने क्या करना है एट द एंड उस बंदे का नाम प्रिंट करना है, और चैट के अंदर कोई भी बंदे अपना नाम और एज बता सकते हैं, बंदे या बंदियां, इट डिपेंड्स ऑन यू, ठीक है। हमजा नाम बड़ा आजकल हिट हुआ है, नवीद ये भी बड़ा हिट हुआ है। मैं जानबूझ के कह रहा हूं ताकि आप इस नाम, इन नामों को याद करें। हारून भी है। अच्छा, एक ही टेक्स्ट में लिखिएगा, एक बंदे ने नाम लिखा है, एज लिखते लिखते वो नाम कहीं का कहीं पहुंच गया है। जो लोग बैठे मेरी तरफ देख रहे हैं या सिर्फ मुझे सुन रहे हो, तुसी भी को हाथ पैर हिला लो, कम कर लो। मेरे पास दो नाम आए हैं, मनाहिल और मासूमा, 15 एंड 23। पहले हमने पिछले एग्जाम्पल के अंदर लड़कों के नाम ले लिए थे ज्यादा, अब लड़कियों के ले लेते हैं। जो लोग ये सोच रहे हैं कि किस तरीके से आप मुझे सुनेंगे भी, देखेंगे भी और कोड भी करेंगे, आल्ट टैब का यूज करें। आल्ट और टैब आपके पास होता है कीबोर्ड के ऊपर, उससे स्क्रीन पहले वो आ जाती है, फिर वो आ जाती है, फिर वो आ जाती है, फिर वो आ जाती है। या अपनी स्क्रीन को दो हिस्सों में तकसीम कर लें। कटन ना बह जी नो, मैं विंडोज को कह रहा हूं कि एक साइड पे एक विंडो लगा लें, एक साइड पे एक लगा लें। अदरवाइज इट्स बेटर कि इस कोर्स के लिए अगर आप एक एलसीडी परचेज कर लें, तीन हजार पैंतीस सौ की आती है 27 इंचेस की मार्केट से, या 24 इंचेस की, वो परचेज कर लें, if you can do that. अच्छा, इनपुट आउटपुट का तो यूज कर ही नहीं रहे लोग। फॉर एग्जाम्पल इनपुट आउट का आउटपुट का कैसे यूज करना है, ठीक है। Person A is equal to, यहां पे आपने इनपुट लेनी है उनसे, What is your name, input आ गई पहली नाम की, तो हम कह देंगे पर्सन ए नेम, ठीक है। यहां पे हम लिखेंगे person A age equal to input how old are you, ठीक है, वो अपनी एज एंटर कर देंगे, या हम लिटरली उनसे कह सकते हैं enter your age, enter your age in years, ठीक है, ईयर्स के अंदर। देन हम यही काम, काम जो है वो पर्सन बी के साथ करेंगे, तो दोबारा लिखने ना बैठ जाए, दिमाग लड़ाएं, कॉपी पेस्ट करें, यहां पे बी कर दें, यहां पे बी कर दें, ठीक है, ये आ गया। अब हम यहां पे लिखते हैं इफ ये वाला एज इज ग्रेटर देन ये वाली एज के, तो प्रिंट करें। क्या प्रिंट करना है, ये वाला नाम copy paste comma is older than comma दूसरे वाला नाम, ठीक है। और साथ में हमने एल्स कंडीशन भी लगानी है यहाँ पे, एल्स इज यंगर देन। समझ आई बात की या नहीं? ये छोटी सी फॉर्मेट के अंदर आप एक प्रोग्राम डेवलप कर सकते हैं और आपको एरर भी आएंगी, मैं पहले बता रहा हूं। और प्लीज आप चैट जीपीटी से ना पूछिएगा कि ये कैसे करें हम, आपने खुद से करना है। और एरर इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूं आएगी क्योंकि अगला लेक्चर जो है वो उसी चीज पे है, विच इज टाइप कास्टिंग। तो अभी मैं आपको उसका कॉन्सेप्ट दूंगा, फिर आगे चलेंगे। बाय द वे, ये मैंने प्रोग्राम बनाया, मैं इसको रन करने लगा हूं। लेट्स सी, मेरे पास आ गया व्हाट इज योर नेम पहले पर्सन का, तो मैं यहां पे लिखता हूं मनाहिल थी, उनका नाम लिखा। फिर उसने पूछा कि क्या एज है आपकी, उनकी 15 ईयर्स थी, मैंने वो लिख दी। सेकंड दूसरे नाम मासूमा, आई थिंक मासूमा ही था, और एज उनकी गालिबन 23 थी, वो लिख देते हैं। इसके बाद आगे कुछ चला ही नहीं है सिवाय इसके कि मासूमा, अ, मनाहिल इज यंगर देन मासूमा।
अब आप में से काफी लोगों ने यहाँ पे कारस्तानी की है, इसके पीछे इंटीजर लगा दिया है कि वो जी सही तरह चलेगा ही नहीं नंबर, ऐसे ही है, टाइप कास्टिंग की होगी। बट अगर आपके पास इस तरीके से आ रहा है कि Manahil is younger than Masooma, क्यों मनाहिल की एज जो थी हमने ऐड की वो 15 है, मासूमा की 23 है, obviously Manahil is younger than Masooma, तो हमारे पास एक प्रोग्राम बन गया। ठीक है, समझ आई बात की। इसको दोबारा से रन करते हैं। अब यहाँ पे लिखते हैं तैयब, यहाँ पे नहीं लिखना, मैंने दोबारा से रन किया, यहाँ पे लिखा जनाब तैयब, तैयब की एज मैंने लिख दी है 15.2, और हमारे पास जो है दूसरे हैं जनाब, किसका नाम लिखें, जाहिद का लिख देते हैं, जाहिद भाई का, और इनकी एज कर देते हैं जी 28। Tayyab is younger than Zahid, क्योंकि 15.2 एंड 28 आ रहा है। यहां तक क्लियर हो गया आपको कि किस तरीके से ये आ रहा है। एज ऑटोमेटिकली वहां पे कैलकुलेट हो रही है, क्यों? क्योंकि हमने ग्रेटर देन और यंगर देन का साइन लगाया हुआ था। सो दैट मीन्स कि हमारे पास पुराने जमाने के अंदर ना यहाँ पे हमें टाइप कास्टिंग करनी पड़ती थी। मिसाल के तौर पे ये जो आप नंबर यहाँ पे इनपुट देते हैं ना एज का, वो स्ट्रिंग के अंदर आता था, तो उसको आपने इंट करना था लाइक दिस। मैं इसके इर्द गिर्द ब्रैकेट लगाता हूँ, यानी कि बल्कि ब्रैकेट की बजाय हाँ ब्रैकेट लगाता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता था इंट। तो क्या होता था, ये जो भी इनपुट आती थी वो इंटीजर के अंदर कन्वर्ट हो जाती थी, राउंड ऑफ हो के, सही है। और इसको भी इर्द गिर्द ब्रैकेट लगा के इसके पीछे भी हम लिख देते थे इंट या float, whatever you want to write. तो इस तरीके से आप लिखते थे तो हमारे पास बाद में आंसर आना स्टार्ट हो जाता था। मैं ए लिखता हूं यहाँ पे, ए को 12 कर देता हूं, बी को मैं कर देता हूं 15, तो मेरे पास A is younger than B आ गया। सो इस तरीके से चलता था। लेकिन Python की अपडेट्स के अंदर अब इंटीजर लिखना जरूरी नहीं है, and some time it works as it is, क्योंकि नंबर की इनपुट है तो वो नंबर को कंसिडर करता है। एआई का दौर है, आपको पता है, एडवांसमेंट काफी आ रही है। So this is how you can develop an input output program. बड़ा आसान है। अब आपकी असाइनमेंट क्या है? आपकी असाइनमेंट ये है कि आपने एक पर्सन से उसकी एज पूछनी है, नहीं एज नहीं था, let me see, weight and height, हाँ वेट एंड हाइट पूछना है और उसका बीएमआई इंडेक्स कैलकुलेट करके देना है। ऐसे ही होता है ना, वेट एंड हाइट पे होता है ना BMI index. Let me see if I am not wrong, BMI index.
यस, आपने बीएमआई इंडेक्स कैलकुलेटर बनाना है। बेसिकली आपने एक पर्सन से उसकी एज पूछनी है, एज पूछने के बाद उसका, सॉरी एज नहीं यार, फिर बार बार एज आई जा रहा है। आपने नाम पूछना है, वेट पूछना है एंड हाइट। उसकी बेस पे आपने क्या बनाना है, BMI index calculator, body mass index, BMI calculator basically. Ask name, weight and height, H I H E I G H T, height, और उसकी बेस पे आपने वो बनाना है। और ये कोड आपने कॉपी करके भेजना है, अभी नहीं, बाद में डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर जो लोग रजिस्टर्ड हैं उन्हें पता है, ठीक है। छोटी छोटी असाइनमेंट्स हैं, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए हैं, मुझे आता है यकीन माने, ये आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए। और अगर आप प्रैक्टिस साथ साथ करते जाएंगे, जो आपने स्टार्ट में मेरे से वादा किया हुआ है कि चालीस दिन हम आपकी मानेंगे, इंशाल्लाह आप अच्छे तरीके से प्रोग्रामर बन जाएंगे। और मैं जानबूझ के हर एक पार्ट के ऊपर आपको प्रैक्टिस करवाने की जो है वो, वो उसके लिए उकसाता हूँ, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया जी बात? इजी है ना प्रोग्रामिंग, को मुश्किल तो नहीं है ना? बताएं जरा कमेंट सेक्शन में। अगर किसी को अभी बहुत मुश्किल लग रही है ना, तुसी फिर अल्फ अनार बे बकरी पढ़ लो जाके ना, सो वो ज्यादा बेहतर होगा। I am just kidding by the way. Okay, again आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक यूट्यूब पे लाइक नहीं किया हुआ तो एक लाइक लगा दें, इसमें आपका भी फायदा है और सभी का भी। अभी तक आसान है ना, आप यकीन माने बेसिक्स आपने तकरीबन पच्चीस परसेंट सीख ली है, ठीक है। So no need to worry about that.